नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में mapmyindia की लेटेस्ट अपडेट के साथ हम आपके सामने हाजिर है। दोस्तों, mapmyindia को ce.info systems limited नाम से भी जाना जाता है और दोस्तों जिस तरह से कल लिस्टिंग होने के बाद आज दोस्तों सेवन परसेंटेज के हिसाब से प्लस में रहने वाला ये स्टॉक कल भी दोस्तों क्या धमाका करेगा, बात करेंगे इस वीडियो में। यदि आप ce.info systems limited stock के होल्डर हो तो ये वीडियो आपको कभी मिस नहीं करना है। तो दोस्तों इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर दूं, अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ce.info systems limited जब से लिस्ट हुआ है तब से लेके आज तक दोस्तों छोटे से भी छोटी अपडेट हमने आपको दी है। और लिस्टिंग डे की बड़ी स्ट्रेटेजी का वीडियो दोस्तों यदि आपने देखा होगा तो मैंने जिस प्राइस पे लिस्ट होने को कहा था उसी प्राइस पे लिस्ट हुआ है। उस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कल यदि हम स्ट्रेटेजी बता रहे हैं तो वो सच ही साबित होगी। दोस्तों ce.info systems limited से निकल कर आ रही, आ रही सभी स्ट्रेटेजी के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों कल फिर से ce.info systems limited share ten percentage से प्लस में रहेगा, ये बात आप लिख के रख लीजिए, क्योंकि हमारी टीम काफ़ी रिसर्च करके डाटा निकालती है और दोस्तों तब जाके स्ट्रेटेजी बनती है। तो ce.info systems के बारे में यही एक सबसे बड़े बिग अपडेट है कि यदि आप एक ce.info system यानी कि mapmyindia स्टॉक के होल्डर हो तो कल तक दोस्तों आप रुक जाइए, क्योंकि आपको स्क्वायर ऑफ नहीं करना है, प्रॉफिट बुकिंग नहीं करना है, क्योंकि कल भी दोस्तों टेन परसेंटेज का प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। ये बात हंड्रेड परसेंट बड़े-बड़े रिसर्चर ने अपनी स्ट्रेटेजी में बताई है, वो हम आप तक लाने की कोशिश करते हैं। तो यही थी छोटी सी अपडेट। यदि आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो दोस्तों मैं सजेशन करता हूँ कि वन वीक के लिए रुक जाइए। एंट्री के लिए अभी स्ट्रेटेजी नहीं बनती, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग के लिए भी अभी रुकना ही चाहिए। यही थी एक छोटी सी अपडेट। आने वाली अगली स्ट्रेटेजी के बारे में आपको हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। Thank you so much. जय हिंद।